प्रगतिशील आगरा, जी हाँ, मोहब्बत की नगरी कहा जाता है, ताज नगरी कहा जाता है आगरा। और आज हम आगरा की बात कर रहे हैं, यानी आगरा किस तरह डेवलप हो रहा है और आगरा के लिए क्या कुछ सरकार के पास प्लान है। और हमारे साथ देखिए खास मेहमान है अवनीश अवस्थी जी, जो सीएम योगी के सलाहकार भी हैं और सबसे बड़ी बात है कि वो पूर्व प्रमुख सचिव गृह रहे। इनके राज में बहुत बार बुलडोजर ज्यादा चला, इनके राज में माफियाओं की कमर इन्होंने अपने राज में बहुत तोड़ी है और साथ ही साथ अब सीएम साहब को सलाह दे रहे हैं। सर, पहले तो सबसे पहला सवाल यही है कि योगी पार्ट टू एक साल पूरा होने जा रहा है, पार्ट टू को कैसे देखते हैं इस एक साल को?
जी टीवी को और जी टीवी के पूरे परिवार को मैं बधाई और धन्यवाद देना चाहूँगा कि आज आपने यहाँ बुलाया। रमेश जी ने विशेष रूप से अनुरोध किया, अजीत ने जी ने अनुरोध किया और आगरा तो ऐसी जगह है कि यहाँ बार बार आने का मन भी करता है। तो मैं सर्वप्रथम तो जी टीवी को यहाँ धन्यवाद देना चाहूँगा कि आगरा स्पेसिफिक आपने आज ये कार्यक्रम रखा है। मुझे खुशी है कि मैं अपने मुख्यालय से यहाँ आपके साथ समय बिताने आया हूँ। जी से मेरा रिश्ता बहुत पुराना है, क्योंकि हम लोग फील्ड के अफसर रहे हैं। तो पहले पहले जब जी आया था तब से जो है हम आप लोगों से जुड़े हुए हैं, तो जी को बहुत बधाई। आपने पहला ही प्रश्न जो है सबसे मजबूत प्रश्न किया है कि योगी 2.0 का क्या मतलब है, और मैं आपको केवल इतना कह सकता हूं कि योगी 1.0 आपने देखा होगा 2017 से 2022 तक माननीय मुख्यमंत्री जी ने अपने प्रदेश में जो सर्वप्रथम चीज़ों को टेकअप किया वो zero tolerance to crime and criminality, law and order को जो है मजबूती से ऐसे जड़ तक पकड़ के उसको ठीक किया। हमारा प्रदेश 25 करोड़ का राज्य है, सबसे बड़ा प्रदेश है। इस प्रदेश की साख बहुत अच्छी नहीं थी, लेकिन आज पूरे विश्व में आप कहीं जाओ, मैं अभी यूएसए गया था, तो कहीं जाओ बच्चे बच्चे तक ये मैसेज है कि आदरणीय माननीय मुख्यमंत्री जी ने प्रदेश में जो काम पिछले पाँच साल में किया है और जो माफियाओं की कमर तोड़ी है, जो क्रिमिनल्स की कमर तोड़ी है, मैं आपको ये कह सकता हूं कि जब 2017 में सर के साथ हमने काम करना शुरू किया था, हम भी इस प्रदेश में कई जनपदों में तैनात रहे हैं। हम लोगों को विश्वास नहीं था कि निश्चय ही इस कार्य में कितनी सफलता मिलेगी, लेकिन 2022 तक आने आने तक, कल भी मैं एक सीनियर जज साहब से भी डिस्कस कर रहा था, मैं ये कह सकता हूं कि क्राइम और क्रिमिनलिटी पहले तो हम लोग सोचते थे कि इसको कम किया जाए और कंट्रोल किया जाए। अगर प्रदेश सरकार, माननीय मुख्यमंत्री जी जो गृह मंत्री जी भी हैं, उनके इस मजबूत कार्य को और आगे बढ़ाएं, कोर्ट्स और जुडिशरी हमारा सहयोग कर रही है, हमारी यूपी पुलिस पूरे विश्व में सबसे बड़ी पुलिस है, अगर इस पूरी ताकत से जो कार्य हो रहा है ये आगे बढ़ता रहा तो क्रिमिनलिटी वाला जो क्राइम है ये जीरो हो सकता है।
सर आप जब।